बेटा अभी तक हमने करा था मेन ऑक्सिलरी वर्ब्स, अब नेक्स्ट जो हम कर रहे हैं वो है मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स। अब मेन ऑक्सिलरी वर्ब्स से मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स में क्या डिफरेंस होता है, वो कैसे यूज़ होते हैं, उसको कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, now we are going to do that. Student, सबसे पहले हम ये देखेंगे मॉडल वर्ब्स कौन-कौन से होते हैं और इसमें हम कब यूज़ करते हैं इनको, जब हमें क्या दिखाना होता है, क्या एक्सप्रेस करना होता है। कैन हम कब यूज़ करते हैं बच्चों? कैन हम यूज़ करते हैं एबिलिटी के लिए, डाउट शो करने के लिए, एस्टोनिशमेंट के लिए, परमिशन देने के लिए, पोलाइट या रिक्वेस्ट के लिए। यानी जब हमें अपनी एबिलिटी दिखानी होती है या हमें दिखाना होता है कि हमें किसी पे शक हो रहा है या हम हैरान हैं या हमें कभी परमिशन चाहिए होती है या हमें अपने आप को रिक्वेस्टेड या पोलाइटली शो करना होता है, तब हम कैन दिखाते हैं। और मैं, जो मे है हम दिखाते हैं जब परमिशन चाहिए होती है, if not prohibited. If not prohibited का मतलब है कि जब उसको रोका ना जाए, वो रिस्ट्रिक्ट ना की जाए। जैसे आप कहते हो ना ma'am may I come in, तो उसमें जो है वो प्रोहिबिटेड नहीं होती है। उसमें क्या है कि आपको इजाज़त मिल सकती है, उसमें कोई रूल नहीं है कि आपको ये प्रोहिबिट यू नहीं आपको किया जा रहा है। जबकि कैन में क्या होता है कि आपको प्रोहिबिट किया जा सकता है, you can't do this work, ठीक है, आपको प्रोहिबिशन है, आपकी एबिलिटी को चैलेंज किया जा रहा है कि नहीं ये आप नहीं कर सकते, ठीक है, दोनों में ये डिफरेंस है। और supposition with doubt, supposition with doubt कि क्या ये हो सकता है या नहीं हो सकता, may I try to this do this, जब मे आई ट्राई बोलते हैं कि क्या मैं ये ट्राई करके देखूं मुझसे होगा या नहीं होगा, तो वो आ जाएगा सपोजिशन के ऊपर, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास देखो क्या है बच्चे, मे uh, के बाद है मस्ट। मस्ट में क्या होता है, ऑब्लाइज या फर्म नेसेसिटी या लॉजिक या कंक्लूजन या प्रोबेबिलिटी हम बताते हैं। You must do this, you you must not go to ये प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस या कुछ भी ऐसी चीज़ आपको जिसमें आपको कहा जाए कि आपको ये करना ही करना है, उसको कंपलसरी बना दिया जाए तो वो मस्ट हो जाता है। ऑब्लिगेशन भी होती है जैसे कि तुम्हें तो ये करना ही चाहिए, जहाँ हम कहते हैं ना करना ही है वहाँ पे लगता है मस्ट, और जहाँ हम कहते हैं चाहिए वहाँ पे लगता है शुड। तो अब यहाँ पे क्या है, जब हमें फर्म नेसेसिटी या लॉजिक देना है, सन The plant must be kept in the sunlight. उसको अगर हमें प्रोसेस कराना है, अगर हमें उसे फूड प्रोडक्शन में लगाना है और उसको लाइव रखना है तो हमें उसे सन के पास रखना ही पड़ेगा। ठीक है? शेल में क्या होता है? इंटेंशन और सस्पिशियस दिखाता है या सपोजिशन दिखाता है। अब शेल में मतलब इंटेंशन कैसे होता है? Shall I give you this pen, shall I do this work. वो बताता है कि मेरी इंटेंशन है करने की, तुम नहीं करना चाहते, क्या मैं कर सकता हूँ, मैं कर लूँ, ये आपकी इंटेंशन बनाता है। जनरली ये पॉजिटिव होती है। ठीक है? और सपोजिशन में मतलब कि सपोज किया जाता है कि क्या ये करना चाहिए। विल में क्या होता है? विश करते हैं हम, डिज़ायर करते हैं, विल या कॉन्फिडेंस इन फ्यूचर। ये कहते हैं I will do this work in future या I will proceed to school now. तो उसमें क्या है, आपकी विश बता रहा है, आई विश या I will become doctor. ठीक है, I will में उसमें विश या डिज़ायर बता रहा है आपकी। ठीक है, इस तरीके से कॉन्फिडेंस में I will work hard, उसमें कॉन्फिडेंस बताता है आपका। ठीक है, ओथ टू में देखो क्या है, ओथ टू में है मॉरल ड्यूटी जो होती है वो हमारा है, you ought to give to poors when you have money, मतलब उसमें मॉरल ड्यूटी आ जाती है आपकी कि आपको ऐसा करना चाहिए। ये एक तरीके से आपका नैतिक ड्यूटी बनती है। इंसिस्टेड एडवाइस, एडवाइस हम कहते हैं you ought to give an advice to a needy person, तो हम एडवाइस देते हैं, रिस्ट्रिक्ट रिकमेंडेशन देते हैं, स्ट्रिक्ट रिकमेंडेशन देते हैं। अब क्या है नीडेड, नीडेड का मतलब है कि नेसेसिटी भी हो सकती है या अननेसेसिटी भी हो सकती है। अननेसेसिटी का मतलब क्या होता है कि वो कह रहे हैं I need you for this particular work या we will need you for teaching English. ऐसे नीड का मतलब होता है ज़रूरत, जिस चीज़ की आपको नेसेसिटी है, ज़रूरत है, उसको देना है। Water is needed for our future generation. ठीक है, बी टू का मतलब होता है obligation, obligation arising out of agreement और अरेंजमेंट। अब you ought to do this हम ऐसे कहते हैं, लेकिन बी टू में हमारा अलग हो जाता है। हम इसमें दिखाते हैं कि एक एग्रीमेंट से आप बाउंड हो, इसीलिए आपको uh, करना ही पड़ेगा ये चीज़। ठीक है, उसके बाद है हैव टू। हैव टू में है अनविलिंगनेस, फोर्स या circumstances. You have to do this मतलब आपको कंपल किया जा रहा है, आपकी विलिंगनेस जो है वो नहीं है, लेकिन आपको किया जा रहा है, फोर्स किया जा रहा है कि आपको ये करना ही पड़ेगा।
You are not getting full marks so you have to come in the remedial classes. तो ये हैव टू आ जाएगा कि आपको ये करना पड़ेगा ही। वुड में क्या होता है, हम विश करते हैं, I would like to, like to आ जाता है ना बेटा, कम, इसमें पोलाइट रिक्वेस्ट या habit of the past. I would, I would do as, या I would dance as I had danced earlier, ठीक है, ये चीज़ आती है, I will do the same steps. फिर है शुड. शुड का मतलब होता है necessity, advice, blame, recommendation, reproach और रिग्रेट बताता है। मतलब कि नेसेसिटी, आपको ये करना चाहिए, हैंड वॉश करने चाहिए, you should wash your hand before eating the food, ठीक है। तो ये नेसेसिटी बताता है कि इसको करना चाहिए, ये एडवाइस भी देता है आपको, ब्लेम भी देता है। ब्लेम कैसे देता है, you should better not do this otherwise, वो ब्लेम कर रहा है आपको। फिर है recommendation, you should take this pen या you should take this umbrella because it is raining. आप उसमें रिकमेंड कर रहा है कि क्या तुम ये लेना चाहते हो। रिकमेंडेशन का मतलब होता है कि आपको एडवाइस देना, ठीक है। रिप्रोच और रिग्रेट का मतलब होता है कि किसी रिग्रेट मतलब कि अगर मैं ये कर लेता तो शायद ये हो जाता, विशफुल थिंकिंग होती है। यूज टू का मतलब होता है repeated action in the past. I use to be a regular visitor at library, मैं पहले यहाँ पर आता रहता था, लाइब्रेरी में आता रहता था। तो इस ये जो हमने करे बच्चों, ये कुछ एग्जाम्पल्स थे मॉडल वर्ब्स के, जिसको हमने सेंटेंसेस के साथ समझा बच्चों। बच्चों अब हम एग्जाम्पल्स देख लेते हैं ऑक्सिलरी मॉडल वर्ब्स के। कैन और कुड, इसमें एग्जाम्पल देखो, she can solve the problem, he can visit the museum, can you go to the shopping mall, could I use your bicycle please, he could not ride the horse, I could not attend the party. ठीक है, अब हम मैंने जो आपको पहले पढ़ाया था अभी उसको इसके साथ मिला के देखना, आपको समझ में आ जाएगा। और आपकी यही एक्सरसाइज है कि इनके आगे आप लिखोगे कि ये कौन सी फीलिंग्स को डिपेक्ट कर रहे हैं, यानी ये कौन सी चीज़ को डिपेक्ट कर रहे हैं। फाइन, नेक्स्ट है मे और माइट। मे और माइट में देखते हैं, we may reach Delhi on Sunday, I may leave to Hyderabad today, you may go to beach to spend holidays, they might get a chance, we might have help you, the solution या situation might be getting worse.
इसके बाद हम विल और वुड देखेंगे। He will go to the market in the evening. She will go to the market in the evening. We will go to the market in the evening. Would you like to take tea? Dani hope that he would pass his final exam. He would buy a laptop for you. I shall go to the beach tomorrow. He shall work since six days a week. Shall I read a book tomorrow? You would attend the class regularly. Johnny would abide by his promise. People shall work sincerely. अब मस्ट और ought भी देख लेते हैं। Either Peter or I must leave now. For you must take breakfast early in the morning. I must take interval. She ought to be generous. He ought to visit his friend once in a while. You ought to help the poor. तो बच्चों ये हमने कुछ सेंटेंसेस भी देख लिए। पहले हमने मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स देखे कि कहाँ कहाँ यूज़ होते हैं, किन जगहों पे यूज़ होते हैं। अब हमने उनके अच्छे से एग्जाम्पल्स भी देख लिए। Now let us move to the next. So बच्चों हम कंक्लूड कर सकते हैं what is, अब हम इसको पूरे को सम अप कर लें तो हमारे को पता चलता है what is a verb. Verb are action words in a sentence that describe what is the subject is doing. और एक्शन वर्ब्स कौन से होते हैं? Action verbs express specific action. Example के तौर पर running, dance, slide. Auxiliary verbs, auxiliary verbs use together with the main verb to show the verb's tense और to form a question और negative sentences. Example would और do. Transitive verbs कौन से होते हैं? Express doable activities that relate और affect someone और some else, something else. जैसे एग्जाम्पल्स हैं इसके लव, रिस्पेक्ट, टॉलरेट। इंट्रिंसिव, जो वर्ब्स होते हैं वो कौन से होते हैं? Action verbs that always express doable activities but there is no direct object, that is work, laugh, walk. ठीक है। Modal verbs, modal verbs are the verbs that are used to express ability, possibility and permission, that is can, may, should. अब इरेगुलर वर्ब्स कौन से होते हैं? Irregular verbs are those that don't take on the regular spe-, spelling Pattern of the past simple and past participle. जैसे कि ईट, ईट का क्या हो जाता है? एट हो जाता है ना। थिंक का क्या हो जाता है? थॉट हो जाता है। ब्रिंग का क्या होता है? ब्रॉट हो जाता है। तो ये मतलब जो कि हम पास में जाते हैं तो उनकी वो बदल जाते हैं, उनका पूरा का पूरा स्ट्रक्चर ही बदल जाता है बेटा। इरेगुलर वर्ब्स हो गए। अब रेगुलर वर्ब्स कौन से होते हैं? A verb that past second form and past participle third form is made by adding D और E D is called regular verb. जैसे वॉक का वॉक्ड हो गया और तीनों टेंसेस में इसका वॉक्ड रहता है। टॉक का टॉक्ड हो जाता है, तो तीनों दोनों बाकी जो पास्ट टेंसेस होते हैं उसके अंदर uh, ये वो ही रहता है, वॉक्ड ही रहता है, टॉक्ड ही रहता है। अब फिनिटिव वर्ड्स को वर्ब्स कौन से होते हैं? A verb which can change their form according to the subject. It defines the time and the subject. It tells you who is doing the action and when it is being done. जैसे eat, eats. She is eating the apple. She had ate the apple. She eats the apple every day. तो इसमें आपको पता चलता है कि कब क्या हो रहा है। इनडेफिनेट वर्ब्स कौन से होते हैं? A verb which have to be to before it, जिनके वर्ब के से पहले जो है टू लगा होता है, टू वॉक थ्रू, ठीक है, to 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 go to, ठीक है। जैसे it should in infinite action which is used at the beginning of the sentence, that is to see is to believe, ठीक है। हमने स्टार्टिंग ही ऐसे करी, हमने लिखा to see is to believe, यानी कि हमने स्टार्ट ही करा इनडेफिनेट वर्ब से, ठीक है। तो बच्चों ये था आपका कंक्लूडिंग पार्ट। आप अब आपको सारे टाइप्स के वर्ब्स आ गए हैं, चाहे वो आपके एक्शन वर्ब्स हों, लिंकिंग वर्ब्स हों, इरेगुलर रेगुलर वर्ब्स हों, फाइनाइट इनफाइनाइट वर्ब हो, ट्रांजिटिव वर्ब्स हो या इनट्रांजिटिव वर्ब्स हो, मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स हो, फ्रेज वर्ब्स हो, सब कुछ आपको वर्ब के बारे में पता चल चुका है विद एग्जाम्पल्स। और हमने स्टार्टिंग से कर लिया what are verb से लेके एंड तक जितने भी वर्ब्स पॉसिबल हैं। फाइन। अब नेक्स्ट टाइम हम यूजेस ऑफ वर्ब्स भी पढ़ेंगे कि कैसे कैसे कहाँ कहाँ हम यूज़ करते हैं।